तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज मैं बताऊंगा बीजी व्यंजक एवं सर्वसमिका। इसको मैं इस तरह से समझा दूंगा कि इस चैप्टर से कोई भी हिसाब आ गया तो मैं चैलेंज के साथ 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूं कि कभी भी नहीं छूटेगा। वादा के साथ बोल रहा हूं कि इस तरह से मैं समझाऊंगा कि आपको दूसरे के कभी भी अपने मित्रों को बिल्कुल आप भी अच्छी तरीका से समझा सकते हैं। तो ध्यान दीजिए, इसका भी नियम है, ठीक है। और इस चैनल पर बहुत सारा वीडियो है, घातांक एवं घात से लेके हर तरह का वीडियो है। और एक चैनल होगा सौरभ सामाजिक ऑलराउंडर चैनल, वो बहुत बड़ा चैनल है। इसी चैनल, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, ठीक है। आप जाकर सब्सक्राइब कर दें, आपका eight nine ten eleven twelve B A B S C तक आपका दुख दूर हो जाएंगे। वो चैनल जो है आपके लिए काफ़ी अहम होने वाला है, ठीक है। तो वो चैनल को आप सब्सक्राइब करके घंटी अवश्य ही दबा दें। तो बीज व्यंजक एवं सर्वसमिका का मैं आपको बताऊंगा, और जहां तक संभव है कि जीवन में कभी भी नहीं भूलिएगा। और इस चैप्टर से एक दो नहीं दस बारह गो हिसाब पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, इसलिए ये ये चैप्टर आपको बिल्कुल गहन तरीका से पढ़ना है। एक पदी, एक पदी किसको कहा जाता है, अब ध्यान दीजिए, ठीक है। एक पदी, द्विपदी, बहुपदी क्या किसे कहा जाता है। तो सबसे पहले ये जो हुआ एक पद हुआ, एक्स जो हुआ एक पद हुआ, इसी के साथ सटा भी है तो क्या हुआ, एक पद है, ये नहीं। और इसके साथ वाई भी है तो एक पद है। अब कैसे मैं बताऊंगा, इसके साथ जेड भी है तो एक पद हुआ, क्योंकि एक साथ सटा हुआ है यानी गुना में है। अगर यही ठो टू जोड़ एक्स रहेगा तो हो जाएगा द्विपदी, अगर टू जोड़ एक्स जोड़ वाई रहेगा तो हो जाएगा त्रिपदी, अगर टू माइनस एक्स भी रहेगा तो हो जाएगा द्विपदी, माइनस वाई भी रहेगा तो हो जाएगा त्रिपदी, ठीक है। तीन गो पद हुआ, लेकिन प्लस हो सकता है माइनस होगा तो ये सब अलग अलग हो जाता है। लेकिन एक ही में मान के चलिए टू माइनस एक्स वाई है तो क्या होगा, द्विपदी, ये नहीं कि तीन पदी है। हाँ, यहाँ पर प्लस आ जाएंगे तो हो जाएगा त्रिपदी, एक दो तीन, बस आपका सारा हिसाब लगभग लगभग बन जाएगा। ध्यान दीजिए। तो इससे पहले भी मैं बहुत सारा घातांक एवं घात भी बता दिया हूँ। परिमेय संख्या, बस ध्यान दीजिए इस चैप्टर में जो है परिमेय संख्या में एक दो नहीं पाँच छः हिसाब गलतियां हैं, ठीक है। तो जब भी आप परिमेय संख्या पढ़िएगा तो एक चैनल होगा सौरभ सामाजिक ऑलराउंडर चैनल या इंग्लिश मैथ मैजिक डॉक्टर, ठीक है। इसी चैनल से पढ़े, नहीं तो आपका आंसर शायद गलत भी हो जाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर जो है गलत बना दिए हैं, तो उसको मैं सुधार किया हूँ, ठीक है। बहुत सारा पता नहीं कैसे छपते हैं प्रिंट वाले, गलतियाँ कर देते हैं। तो चलिए, बात करना नहीं है कि कौन गलती करता है क्या करता है, ठीक है। अपना काम करना है और सही सही बताना है।
तो ध्यान दीजिए, यहाँ पूछ रहा है एक पदी, कौन है एक पदी? ये जो है x प्लस वाई द्विपदी है, ये जो है x माइनस वाई ये भी है द्विपदी, क्योंकि प्लस माइनस लगा दिया, ये ये भी है प्लस लगा दिया है, एक दो यानी द्विपदी है, यानी ये एक साथ है टू एक्स वाई, इसलिए होगा ये होगा एक पदी। ठीक है, ध्यान दीजिए, निम्न में से द्विपद व्यंजक कौन है? दो शब्द वाला व्यंजक कौन है? ये हुआ एक पदी, ये हुआ एक दो तीन पदी, त्रिपदी हो गया। ठीक है, ये हुआ द्विपदी फोर माइनस एक्स। ठीक है, आपको बिल्कुल समझ में आता होगा, अगर समझ में नहीं आएगा तो कमेंट कीजिएगा, अगर आप समझ गए होंगे तो जरूर अपना नाम लिखकर बताइएगा, आपका नाम अगला वीडियो में अवश्य ही यूज करूंगा कि किसने क्या कहा था। तो कोई भी दिक्कत होगा तो कमेंट कीजिएगा तो आपको रिप्लाई मिल जाएगा। ठीक है, आठ एक्स वाई का बीजी व्यंजक क्या होगा? मतलब कौन है आठ एक्स वाई जो है कैसा है, एक पदी है कि द्विपदी? तो क्या है, आठ के साथ तो गुना है, मतलब एक साथ सटा हुआ है, एक के गो में सटा हुआ है, इसलिए होगा एक पदी। फोर एक्स प्लस फाइव का बीजी व्यंजक क्या हो जाएगा? एक दो, यानी द्विपदी हो जाएंगे। बस मैं बताऊंगा और समझ में नहीं आएगा ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो ये चैनल को अभी तक जो भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके आप घंटी दबा दें, ताकि इसमें जो भी वीडियो अगला दिन जो बताऊंगा गुणनखंड आपको पहले मिल जाएगा। नहीं तो आप ये चैनल खोजते खोजते परेशान हो जाइएगा, जल्दी मिलने वाला नहीं है, क्योंकि इस चैनल पर शुद्ध शुद्ध मैथ साइंस का जो भी हिसाब होगा आपको रटने नहीं दूंगा, सिर्फ ट्रिक से बनाइएगा और फूल में फूल अंक लाइएगा। तो ध्यान दीजिए, पांच में है, ठीक है, वो चैनल तो आपको सब्सक्राइब करना है, सौरभ सामाजिक ऑलराउंडर चैनल, जो बहुत बड़ा चैनल है, उसे आप सब्सक्राइब करने ना भूलें। लेकिन ये चैनल आप सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, कभी भी कोई भी दिक्कत होगा तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Two x y plus three का बीजी व्यंजक क्या हो जाएगा? कौन सा है, के गो पद है, एक दो, तो हो गया द्विपदी। ये देखिए के गो पद है, एक दो तीन गो है, देखिए क्या लिख दिया, तो लिख दिया त्रिपदी। यहाँ पर हुआ एक दो तीन, अही ठो यहाँ पर प्लस माइनस नहीं रहता तो एक पदी होता, तो क्या है एक दो तीन यानी त्रिपदी। अब है x बराबर दो रखने पर एक्स स्क्वायर का मान क्या होगा, देखिए ये सब हिसाब पूछना चाहिए, तो करना है क्या, ध्यान दीजिए। तो कितना इजी सवाल है, ध्यान दीजिए, x बराबर टू पर एक्स स्क्वायर माइनस टू का सही मान क्या होगा, यानी जहां भी x है तो वहां भरना है टू, कहाँ में ए बी सी डी लिखेंगे तो उसमें नहीं भरना है। यही हिसाब में मान लीजिए है एक्स स्क्वायर माइनस टू, तो यहाँ पर x के जगह क्या भरने बोलता है टू, तो ध्यान दीजिए x के जगह क्या भरेंगे टू, हिसाब है वही एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर भर देंगे टू का स्क्वायर, स्क्वायर है तो स्क्वायर, x के जगह सिर्फ भरे क्या टू, तो x के नीचे लिख दिए टू, अब ऊपर में स्क्वायर है तो स्क्वायर दे दिए, माइनस है माइनस, टू है टू, ठीक है, दो का स्क्वायर क्या हो गया चार, दो का स्क्वायर चार, दो दूना के चार, माइनस क्या हो गया दो, दो दूना के चार नहीं करना, यानी दो दो बार लिखना है, दो दूना के चार माइनस दो बराबर हो गए चार में दो गया तो इसका आंसर हो गया दो आंसर। जहां होगा दो आंसर वही होगा, नहीं तो नहीं हो सकता है, क्योंकि जहां इसका आंसर दो है इसका आंसर वही होगा। अगला हिसाब है x माइनस थ्री हो तो एक्स क्यू का मान क्या हो जाएगा, एक्स माइनस थ्री, तो जहां एक्स है वहां क्या भरना है थ्री, तो एक्स के जगह यहाँ पर भर देते हैं, ध्यान दीजिए एक्स बराबर थ्री, एक्स क्यू है तो एक्स के जगह भरना है थ्री, ऊपर में क्यू है तो क्यू, यानी तीन को क्या बार लिखने बोलता है तीन बार, तीन तिया नौ नहीं कर देना है, बस हो जाएगा गलत, यानी तीन लिखना है तीन बार, तीन गुना तीन गुना तीन, तीन तिया नौ और नौ तिया हो गया सत्ताईस आंसर। जहां होगा सत्ताईस आंसर वही होगा, अन्यथा नहीं होगा, क्योंकि मैं शुद्ध नियम से हिसाब आप लोगों को बता रहा हूं, ठीक है। किताब क्या करता है कोई मतलब नहीं है, अपना बनाइए, हो सकता है किताब वाला का गलत रहे, ठीक है। देखिए दस नंबर में हिसाब है एल बराबर टू और एम बराबर थ्री और L square plus M square लिखना है, एल के जगह टू और एम के जगह थ्री, ठीक है। ध्यान दीजिए, तो ध्यान दीजिए वीडियो काफी बड़ा हो रहा है, इसको बनाना है। एल के जगह दो भरना है, ध्यान दीजिए एल के जगह दो और एम के जगह तीन बोलता है भरने, कोई दिक्कत नहीं है, हिसाब है वही, क्या है हिसाब है L square plus M square, तो लिख दिए L square plus M square, तो एल के जगह भरना है दो, तो एल है इसी के नीचे भरना है दो, प्लस है प्लस, एम, एम के जगह भर देना है यहाँ पर थ्री, ठीक है, बिल्कुल समझ में आएगा। अब ऊपर में है ध्यान दीजिए एम, एम का क्या है स्क्वायर है, ठीक है, एम का स्क्वायर है, तो हम भी यहाँ पर स्क्वायर दिए, यहाँ पर तीन रहता तो तीन लिखते, लेकिन है क्या दो, तो लिख दिए दो। आप ध्यान दीजिए दो का स्क्वायर होता है चार और तीन का स्क्वायर होता है नौ, नौ और चार क्या होता है, पूरा हल्ला है ये बात का कि तेरह ही होता है नौ और चार, तो नौ और चार तेरह, जहां होगा तेरह आंसर वही होगा इसका आंसर, तो दस का आंसर हो गया तेरह। अब ग्यारह नंबर में देखिए क्या है हिसाब, एक्स स्क्वायर भागा एक्स, एक्स स्क्वायर भागा एक्स, तो ध्यान दीजिए ये जो है ग्यारह नंबर में जो है हिसाब, ध्यान दीजिए ग्यारह नंबर में है एक्स स्क्वायर भागा एक्स, ध्यान दीजिएगा तो कैसे भाग देना है, एक्स स्क्वायर जो है ऊपर में और एक्स जो है लिख दिए नीचे में, भाग दे रहे हैं, तो कैसे, ध्यान दीजिए एक्स को पहले लिखते हैं दो बार, यानी एक्स गुना एक्स और नीचे लिख दिए एक्स, एक्स एक्स कट गया, क्या बचा एक्स, जहां होगा एक्स आंसर वही होगा इसका आंसर, तो इसका आंसर हुआ एक्स, यही होगा इसका आंसर। अब है ए माइनस टू बराबर आठ, तो ए का मान क्या हो जाएगा, बारह नंबर में है ए माइनस टू बराबर आठ, ए माइनस टू बराबर आठ, तो ध्यान दीजिए ए माइनस टू बराबर आठ, बारह नंबर का हिसाब है, ठीक है, बिल्कुल शुद्ध शुद्ध नया सिलेबस है, ध्यान दीजिए न्यू सिलेबस का हिसाब बताया जा रहा है और आपको फुल में फुल अंक मिल जाएगा।
तो ए ए माइनस टू बराबर आठ, तो यहाँ से लिखना है, इस तरह के हिसाब देखिएगा तो ये वाला को नहीं लिखना है फिलहाल, और क्या लिखना है, ए बराबर आठ, ये माइनस में है, बराबर के उधर जाने से प्लस हो जाता है। अगर ये रहता प्लस में तो उधर होता तो माइनस में, लेकिन माइनस में बराबर के उधर गया तो हो गया प्लस, यानी ए बराबर हो गया दस आंसर। बारह नंबर में ए बराबर दस आंसर, ठीक है। तो बारह नंबर में ए बराबर क्या है, दस आंसर। अगर यहाँ पर दस आंसर नहीं आता तो हिसाब होता है इसका गलत, क्योंकि आप जो भी देख रहे हैं आप लोगों के सामने मैं बना रहा हूँ, शुद्ध विधि और सही तरीका से बना रहा हूँ। तो क्या अगर किताब वाला लिख दिया, मान के चलिए आप जान रहे हैं किताब वाला लिख दिया आठ जोड़ तीन बराबर चौदह, क्या आप मानिएगा? कभी नहीं, कि आठ और तीन तो सबको पता है ग्यारह होता है, तो कभी नहीं मानिएगा। इसलिए आप लोग जान रहे हैं कि इस तरह होगा तो कभी नहीं मानना है। इसलिए चैनल पर पहली बार नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबा दे, और अगला कोई भी वीडियो की ज़रूरत है तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, आपको बिल्कुल मिल जाएगा। यही एक ऐसा चैनल है जो आपको कोई भी वीडियो खोजिएगा तो आपको मिल ही जाएंगे। तो अगला दिन मैथ का भी वीडियो बनाया जाएगा, और इस चैनल पर पत्र एक दो नहीं कई सौ पत्र बनाया गया है। ये चैनल आपके लिए मैथ, इंग्लिश, पत्र, निबंध, class eight nine ten eleven twelve B A B S C तक का वीडियो उपलब्ध होगा। और ये एक बहुत ही बेहतर तरीका आपके लिए एजुकेशन से रिलेटेड काफ़ी अहम होने वाला है।